गुणा की अगली विधी एका दिकेन पूर्वेन है। इस विधी का प्रयोग तब करते हैं जब गुण्य और गुणक की इकाईयों का योग दस हो तथा शेश समुह समान हो। उदाहरन पंदरा बारा और अठारा का गुणा एका दिकेन पूर्वेन विधी से करना है। इस विधी में गुणा करते समय हम यहां देखते हैं कि बारा और अठारा में जो इकाई के जो अंख हैं दो और आठ इनका योग दस है और बाकी समुह जो हैं वो एक जैस समान है। तो यहां पर जो एक समान समुह है उसके एक अंख में हम एक जोड़कर इसे दो बनाते हैं और दो से जो दूसरी संख्या में जो समान समुह की जो संख्याएं हैं उससे गुणा करते हैं। तो यह हमको मिलता है हमारे उत्तर का बाया हिस्सा दो गुणा एक बाया हिस्सा और दाए हिस्से के लिए इकाई के अंकों को हम गुणा करते हैं तो यहां हमको मिलता है आठ गुणा दो तो इस प्रकार जो उत्तर होगा वो 216 मिलेगा।